हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कंप्यूटर या laptop से अपना Aadhar card download kaise Karen, यानी Aadhar Card download kaise कर सकते हैं, आइए जानते हैं। सिंपल तरीका है, बस आपको वो मोबाइल नंबर चाहिए जिसका आप Aadhar Card download कर रहे हो। जैसे कि मैं अपना Aadhar Card download कर रहा हूं और मैंने अपना Aadhar card बनवाते वक्त अपना मोबाइल नंबर दिया था। तो सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर या laptop में कोई भी वेब ब्राउज़र ओपन करना है, जैसे कि गूगल क्रोम या फायरफॉक्स। ऊपर आपको यहाँ सर्च करना है UIDAI, तो उसको सर्च करिए UIDAI और इसके बाद आपके पास ये वाला पेज आ जाएगा। पहली वेबसाइट आपको मिलेगी UIDAI Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट है। Aadhar card में सारे काम आप यहीं से कर सकते हो। आपको यहाँ पे मिलेंगे कई सारे लैंग्वेज, तो आपको इंग्लिश वाले पे क्लिक करना है और आपके पास एक नया पेज आ जाएगा जो कि कुछ इस तरीके का हो सकता है। थोड़ा बहुत चेंज भी होगा, तो डरने की बात नहीं है। अब आपको नीचे आना है, धीरे धीरे करके आपको मिलेगा यहाँ पे गेट आधार, आप देख पा रहे हैं। तो आपको यहाँ पे गेट आधार नीचे मिलेगा और आपको मिलेगा यहाँ पे डाउनलोड आधार, इस पर क्लिक करें, एक नया पेज खुलेगा और आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। हमको Aadhar Card download करना है तो डाउनलोड आधार पे हम क्लिक करेंगे। इसके बाद एक नया पेज आ जाएगा, यहाँ पे कहेगा एंटर Aadhar card number और एंटर कैप्चा। अगर आपका Aadhar card पहले से प्रिंट है, यानी कि पहले से बना हुआ है, आप उसको दोबारा download कर रहे हो तो Aadhar card नंबर डालिए। अगर आपने Aadhar card अभी अभी बनवाया है, आपको एक पर्चा मिला होगा जहाँ से आपने Aadhar card बनवाया है, तो आपको एनरोलमेंट नंबर पर क्लिक करना है और एनरोलमेंट नंबर डालना है। तो यहाँ पे हम Aadhar card नंबर यूज़ करेंगे क्योंकि हमारे पास Aadhar card पहले से है। मैंने अपना Aadhar card नंबर डाल दिया है। अभी कह रहा है एंटर कैप्चा। जो यहाँ पे आपको इमेज दिख रही है और फोटो के अंदर जो भी वर्ड लिखे हुए हैं, जैसे लिखे हैं छोटे बड़े वैसे ही डालिए। तो मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ जी, फिर capital L, V, capital K, I और कैपिटल जेड। तो यहाँ पे हो सकता है आपसे एक दो बार गलत हो जाए, तो घबराने की बात नहीं है। सेंड OTP पे टच करिए या क्लिक करिए। आपने जो नंबर दिया है Aadhar card बनवाते वक्त उस पर एक OTP आएगा। तो मेरा OTP आ चुका है, मैं चेक करता हूँ। मेरा OTP है उनसठ चौदह बयालीस। तो मैं डालता हूँ उनसठ चौदह बयालीस। वेरीफाई एंड download पे क्लिक करें। अगर आपका OTP नहीं आता है तो रीसेंड OTP पे क्लिक करिएगा। वेरीफाई एंड download पे क्लिक करें, थोड़ा सा वेट करिए। यहाँ पे जो वेबसाइट अगर बिजी होगी तो आपका Aadhar card download होने में टाइम लगेगा, पर अगर वेबसाइट बिजी नहीं है तो वो जल्दी से download हो जाएगा। शायद अभी आधार जो वेबसाइट है बिजी है तो इसलिए टाइम लग रहा है। तो यहाँ पे हमारा जो OTP है फिर से मांग रहा है, हम दोबारा कर लेते हैं पाँच नौ एक चार चार दो और वेरीफाई एंड download पे क्लिक करते हैं।
और चेक करते हैं दोबारा तो हमारा Aadhar card download हो गया है, नीचे आ चुका है। पासवर्ड क्या है इसका, कैसे इस्तेमाल करना है, यहाँ पे आपको जानकारी मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैं इसे ओपन करता हूँ और यहाँ पे पासवर्ड मांग रहा है। पासवर्ड होता है आपके नाम के पहले चार अक्षर और आपकी बर्थ ऑफ ईयर, यानी जिस साल में आप पैदा हुए हैं। शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।